हाँ जी, गुड इवनिंग आप सभी लोगों को। तो क्या चल रहा था हमारा ऑप्शन, और ऑप्शन में हम लोगों ने क्या-क्या कर चीज कर चुके थे। डेरिवेटिव, डेरिवेटिव में ऑप्शन, ऑप्शन में क्या-क्या कर लिया था जरा देखते हैं। एक तो किया था ऑप्शन के अंदर basics, part number 1, part number 2 था वैल्यूएशन ऑफ ऑप्शन, वैल्यूएशन, ठीक है। पार्ट नंबर 3 ऑप्शन स्ट्रेटजी, बस इतना ही तो है ऑप्शन। और क्या जो मुश्किल टॉपिक था वो था वैल्यूएशन, ठीक है। तो लिख ले इसको एक बार, part number 3 option strategies. Sir option strategy का मतलब क्या है? ऑप्शन स्ट्रेटजी का मतलब यार इस तरह से हम स्ट्रेटजी बनाएँ। ऑप्शन ऐसा जरूरी नहीं। अच्छा एक बात बताऊँ, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो कौन सा ऑप्शन खरीदोगे? सर कॉल ऑप्शन, ठीक है। मान लो एक्सरसाइज प्राइस है 500, अगर हमें ऐसा लग रहा, समझना मैं ऑप्शन स्ट्रेटजी का मतलब समझाने जा रहा हूं, अगर हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस बढ़ने वाला है तो हम कौन सा कॉल ऑप्शन खरीदेंगे? और मान लो प्रीमियम देना पड़ रहा है 25 रुपए, मन से बोल रहा हूं, पर अगर हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस कम होने वाला है तो पुट ऑप्शन, मान लो प्रीमियम लग रहा है 30 रुपए, ठीक है। सर अगर हमें ऐसा लग रहा है कि शेयर का प्राइस बढ़ने वाला है तो कॉल ऑप्शन खरीदेंगे, और शेयर का प्राइस गिरने वाला है तो पुट ऑप्शन खरीदेंगे। कभी-कभी हमें ऐसा लगता है, कभी-कभी अब सुना कि यार मार्केट में बड़ा कुछ होने वाला है, बड़ा कुछ होने वाला मतलब, मतलब आने वाले 3 महीने के अंदर अंदर मार्केट में भूचाल आने वाला है, बहुत कुछ, इलेक्शन है सामने, इलेक्शन के बाद पता नहीं क्या होगा, उसकी वजह से मैं ये नहीं जानता कि शेयर बढ़ेगा कि कम होगा, वो तो डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट जो है वो स्टेबल रहेगी कि नहीं रहेगी, वो मुझे नहीं आइडिया कि गवर्नमेंट स्टेबल रहेगी कि नहीं रहेगी, पर मैं जानता हूं अगर गवर्नमेंट स्टेबल रहेगी तो शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा 100%, बड़ा सारा ऊपर जाएगा। पर गवर्नमेंट स्टेबल नहीं रहेगी, इट मीन्स किसी को भी फुल, अ, फुल, पूर्ण बहुमत नहीं मिलेगा, फुल मेजोरिटी नहीं मिलेगा, तो जो शेयर का प्राइस है वो बुरे से नीचे गिरेगा। पर कुछ ना कुछ तो होगा, या तो फुल मेजोरिटी में आएगी गवर्नमेंट या तो नहीं आएगी। उसके हिसाब से मैं सोच रहा हूं कि रिलायंस के शेयर का प्राइस क्या होगा।
सर इसका मतलब आपको ऐसा लग रहा है कि हाई फ्लक्चुएशन होने वाला है, यस। वाइड वॉलेटिलिटी होने वाला है, वाइड, यस। या तो बढ़ेगा तो बहुत ज्यादा बढ़ेगा, गिरेगा तो कम गिरेगा। पर मुझे ये नहीं मालूम कि पक्का बढ़ेगा बढ़ेगा कि पक्का गिरेगा गिरेगा, ये दिक्कत है। पर मुझे मालूम है कि कुछ होने वाला है। तीन कौन सा खरीदूं सर, कॉल खरीदूं कि पुट खरीदूं? सर दोनों ही खरीद लो ना, दिक्कत क्या आपको? तो दोनों ऑप्शन थोड़ी ना एक साथ एक्सरसाइज हो गई, मत हो जाने दो, कोई दिक्कत नहीं है। बोलो कितना रुपए जा रहा है, 55 ही तो जाएगा। पर आप खुद बोल रहे हो ना भूचाल आने वाला है, तो हो सकता है शेयर का प्राइस 600 हो जाए या 600 क्या 700 रुपए हो जाए। नो डाउट कि पुट ऑप्शन लैप्स हो जाएगा, पर प-, जो कॉल ऑप्शन है वो तो एक्सरसाइज हो जाएगा, आपका तो फायदा ही है, तो भी फायदा है, 200 रुपए का फायदा है, 55 माइनस कर दोगे तो भी फायदा है। या हो सकता है कि प्राइस 300 हो जाए तो कॉल लैप्स हो जाएगा, पर ये एक्सरसाइज कर लेंगे। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है ऑप्शन स्ट्रेटजी में हम ऑप्शन को देखते हुए इस तरह से स्ट्रेटजी बनाते हैं। बहुत सारी, एक स्ट्रेटजी या दो स्ट्रेटजी नहीं है, बहुत सारी स्ट्रेटजी है। और आप अनुमान लगा सकते हो कि यार इस स्ट्रेटजी से क्या फायदा होने वाला है। सिर्फ अगर आप सुनो, अगर आप खुला कॉल बाय करते हो या फिर पुट बाय करते हो, सिर्फ खुला पुट बाय करते हो तो जरूरी नहीं है कि आपको फायदा हो। लेकिन सुनो सर, इसमें लॉस हो सकता है कि आपका एक्सपेक्टेशन क्या है, बहुत बड़ा कुछ होने वाला है। अगर वाकई बड़ा कुछ हुआ, चाहे गिरेगा चाहे, आपको लॉस नहीं हो सकता। लेकिन अगर कुछ हुआ ही नहीं, जितना था उतना ही रहा या इसी के आसपास, तो भाई आपका 55 रुपए जाएगा। बस आप जो सोच रहे हो वो होना चाहिए, उस हिसाब से हम स्ट्रेटजी बनाते हैं। ठीक है सर। और स्ट्रेटजी कितने टाइप की होती है? स्ट्रेटजी बहुत बड़ी सारी टाइप की होती है, जो हमारे काम का है हम वो पढ़ेंगे, ठीक है। और जिनको एक्स्ट्रा पढ़ना है उसके लिए मैं एक्स्ट्रा भी दे दूँगा। तो मैं आपको पहले लिखवा दूँ ऑप्शन स्ट्रेटजी कितने टाइप की होती है, हमें कितने टाइप का पढ़ना है एक्चुअल में। ऑप्शन स्ट्रेटजी सर डायग्राम बना लो, कहाँ बनाओगे सर, कॉपी में बना लो, क्या दिक्कत। हमें जो पढ़ना है, एक तो पढ़ना स्ट्रैडल्स सर, दूसरा क्या पढ़ना है स्ट्रैंगल्स, तीसरा स्ट्रिप, और चौथा स्ट्रैप्स। स्ट्रैडल, स्ट्रैंगल्स, स्ट्रीप, स्ट्रैप, इसके अलावा भी है प्रोटेक्टिव पुट है, प्रोटेक्टिव पुट, अच्छा sir, bull, bearish, butterfly, condor, बड़ी सारी स्ट्रेटेजी है। पर सर एग्जाम में ये बताओ, एग्जाम में आता है कि नहीं आता? आज तक एग्जाम में इन नामों से कभी स्ट्रेटेजी नहीं पूछा है सर, नामों से नहीं पूछा है। It means, it means option strategy का कोई क्वेश्चन नहीं आता। अगर मैं आपसे बोलूं, मान लो आपने ये टॉपिक में जो पढ़ा रहा हूं वो नहीं पढ़ा पाया, स्किप कर दिया, तो भी क्या आपसे ऑप्शन स्ट्रेटेजी के जो क्वेश्चन है वो बन जाएंगे? हाँ जी बन जाएंगे, क्योंकि जो क्वेश्चन आते हैं, देखो इसमें मैं क्या, मैं क्या लिखवाऊंगा, ठीक है, मैं एक बार बता रहा हूं। पहले स्ट्रेडल की बात कर, स्ट्रेडल्स में क्या लगता है कि वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला है, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, एक कॉल और एक बार, एक पुट, कॉल और पुट दोनों को खरीदना है एक ही स्टॉक का और एक ही एक्सरसाइज प्राइस पे। मैं लिखवा देता हूं, बात समझने। स्ट्रेडल का मतलब है call and put, one call one put, one is to one लिख दूं क्या, वन कॉल वन पुट ऐसा लिखो, one call and one put on same stock for a maturity period at same strike price. Sir कहना क्या चाहते हो? कहना ये चाहता हूं, जब हम जाएंगे, देखो हमें क्या लग रहा है, मैंने आपको बता चुका है वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला, स्ट्रेडल का मतलब बता रहा हूं। तो वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला, तो हम गए और हम गए स्टॉक एक्सचेंज के पास, और आपको ऐसा लग रहा है रिलायंस का शेयर, कौन सा शेयर? रिलायंस का। रिलायंस के शेयर में वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला है, ठीक है, बात हो गई। अब हम क्या करेंगे, हम कॉल और पुट ऑप्शन दोनों खरीदेंगे, मैंने पहले ही कहा था जी, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। तो स्टॉक एक्सचेंज के पास कॉल और पुट ऑप्शन दोनों किसका, रिलायंस का, तो ये तो कंफर्म है सेम स्टॉक का खरीदना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, सेम स्टॉक का, ठीक है। अब जब हम गए स्टॉक एक्सचेंज के पास, तो स्टॉक एक्सचेंज पूछेगा मैच्योरिटी पीरियड कितना, वन मंथ वाला कि टू मंथ वाला कि थ्री मंथ वाला कि फोर मंथ वाला, इस तरह से पूछेगा कि भाई एक महीने में मैच्योरिटी वाला खरीदना कि दो महीने में मैच्योरिटी कि तीन महीने में मैच्योरिटी की चार। तो हमने कहा यार तीन महीने का मैच्योरिटी, हमने कहा एक काम करो ना, कॉल ऑप्शन का दो महीने का मैच्योरिटी वाला रख दो और पुट ऑप्शन का तीन महीने का। बोले ऐसा नहीं चलेगा, अगर आप स्ट्रैडल स्ट्रेटजी क्रिएट कर रहे हो तो आपको कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन एक ही मैच्योरिटी पीरियड का खरीदना पड़ेगा, ठीक। ऑप्शन यूरोपीय नहीं होगा, कोई बात ही नहीं, यहाँ तक ठीक है। तो हमने कहा चलो तीन महीने वाला, ये दोनों कैंसिल, ठीक। अब वो कहेगा कि यार एक्सरसाइज प्राइस कितना, मैंने कहा मतलब, बोले आपको एक्सरसाइज प्राइस बारह सौ वाला चाहिए या ग्यारह सौ या हजार, और प्रीमियम भी कॉल का लिखा रहेगा और पुट का। मैंने कहा अच्छा अच्छा सुनो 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 सुनो, अब मैं समझा समझने की कोशिश करूं। मैंने कहा एक्चुअल में कॉल ऑप्शन का मीनिंग क्या होता है सर? राइट टू बाय, खरीदने का। तो क्या मैं सस्ते से सस्ता में खरीदने का सोचूंगा? यस। तो मैंने कहा मैं हजार वाला भाई, अरे भाई इससे अच्छा क्या है? मैंने कहा यार अगर मार्केट में कीमत तेरह सौ हो जाए तो हजार माइनस तेरह सौ, तीन सौ का फायदा, तो मैं ये क्यों लूं, ये ना लूं हजार वाला। बोले सुनो इसका प्रीमियम ज्यादा लगेगा, चालीस रुपए सर, इसका पैंतीस रुपए, और सर इसका, इसका बीस रुपए, इस तरह से मन से बोल रहा हूं चीजें, ठीक ठीक। और पुट ऑप्शन, पुट ऑप्शन मतलब राइट टू सेल, तो ज्यादा में बेचने का कोशिश करेंगे, तो इधर प्रीमियम बोले और ज्यादा लगेगा पचपन, और इधर चालीस, और इधर थर्टी सेवन, इस तरह से प्रीमियम लगेगा। मैंने कहा सुनो सुनो ध्यान से, मैंने कहा फिर तो यार बड़ी दिक्कत है, मैं कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन खरीदना है। तो मैंने कहा यार ये सस्ता पड़ रहा है यहाँ, ये वाला सस्ता पड़ रहा और ये वाला सस्ता पड़ रहा। मैंने कहा कॉल ऑप्शन ये वाला दे दो और पुट ऑप्शन वाले बोले नहीं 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 नहीं, स्ट्रेडल स्ट्रेटजी है ना, तो आपको कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन खरीदना पड़ेगा एट सेम स्ट्राइक प्राइस। काश आपको ये लाइन अब समझ में आ जाएगी। तो स्ट्रेडल में क्या लग रहा है आपको सर? स्ट्रेडल्स में हमें ऐसा लगता है, स्ट्रेडल्स में हमें ऐसा लगता है कि वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला है, आने वाले वाइड फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा वॉलेटिलिटी होने वाला है, इसलिए हम क्या करते हैं, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन खरीद लेंगे। किस पर? एक ही स्ट्राइक प्राइस पे, same strike price, maturity period भी दोनों का सेम होगा। और याद रखना जो कॉल और पुट खरीद रहे हो वो सेम एसेट पे होना चाहिए। इसका नाम क्या है? स्ट्रेडल्स। सर नाम ऐसा क्यों पड़ा स्ट्रेडल्स? बता दूंगा। स्ट्रेडल्स का मीनिंग पता है क्या आपको? स्ट्रेडल्स का मीनिंग खोजना, ठीक है सर। स्ट्रैंगल्स भी समझाओगे क्या? स्ट्रैंगल्स भी ऐसा ही है।
One call and one put on same stock for same maturity period, ये इंपॉर्टेंट है। बस अंतर इतना ही। अच्छा सर, बस एक ही अंतर है स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल्स में। ये सेम स्ट्राइक प्राइस पे और ये स्ट्राइक प्राइस अलग अलग, कॉल ऑप्शन का स्ट्राइक प्राइस अलग और पुट ऑप्शन का अलग, और इस तरह से कुछ स्ट्रेटजी बनाए। हालाँकि इसमें भी हमें वही लग रहा है कि वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला है इसमें भी, पर इसमें हमारा कॉस्ट कम करे। याद करो मैंने एक अलग अलग लिया था, कॉस्ट कम पड़ा था। हाँ, इसका मतलब सर कॉल ऑप्शन अगर हम खरीदते हैं, ज्यादा में खरीदने का हम कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ज्यादा में, तो प्रीमियम भी कम लगेगा ना। हाँ, तो कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस ज्यादा रहेगा तो प्रीमियम हम कम से कम प्रीमियम देना चाहते हैं, और पुट ऑप्शन मतलब बेचने का, तो कम से कम बेचेंगे, कम से कम में बेचने को तैयार हो जाएगा तो प्रीमियम भी कम लगेगा। तो कॉल ऑप्शन खरीदेंगे हायर स्ट्राइक प्राइस पे, खरीदेंगे महँगा, हाँ, और पुट ऑप्शन खरीदेंगे लोअर स्ट्राइक प्राइस पे। इस तरह से भी हम स्ट्रेटेजी वो मैं डिस्कस करूँगा यहाँ जब, पर अभी एक बात समझ में है कि अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पे खरीदना, ठीक है। उसका नाम क्या है, स्ट्रैंगल्स। तो क्या हो गया, स्ट्रैडल्स, स्ट्रैंगल्स, आगे लिखा हुआ है, चिंता ना करो। एक होता है स्ट्रिप्स। सर स्ट्रिप में क्या होता है, हमें ऐसा लग रहा है कि प्राइस गिर भी सकता है, बढ़ भी सकता है, पर प्राइस गिरने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, प्राइस गिरेगा इसकी प्रोबेबिलिटी ज्यादा होती है, तो सर पुट खरीदो, पर बढ़ भी सकता है, तो हम ना रेशो चेंज कर देते, दो पुट एक कॉल, बस। अच्छा सर, दो put and one call on same stock for same maturity period at same strike price. तो दो पुट और एक कॉल। और सर स्ट्रैप में क्या होगा, बढ़ने का प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगा, ठीक है। तो सर यहाँ क्या हो जाएगा, दो call and one put on same stock for same maturity period at same strike price. कुछ दिक्कत नहीं है, सारी प्रॉब्लम इसमें। एक बात बताओ सर, यहाँ कॉल पुट सेम पर, यहाँ कॉल पुट अलग अलग स्ट्राइक प्राइस। सर यहाँ दो पुट गिरने का प्रोबेबिलिटी ज्यादा, दो पुट एक कॉल सेम स्ट्राइक प्राइस, यहाँ बढ़ने का प्रोबेबिलिटी ज्यादा, तो दो कॉल एक पुट सेम स्ट्राइक प्राइस। अब मैं जो बोलने जा रहा हूँ ध्यान से समझो सर, ये अलग अलग स्ट्राइक प्राइस भी तो हो सकता है, उसके लिए भी तो एक स्ट्रेटेजी बन सकती है ना, बुल है, बियरिश है, बहुत कुछ है, मुझे नहीं करवाना। आज तक एग्जाम में स्ट्रिप और स्ट्रैप के तो क्वेश्चन ही नहीं है, ठीक है। आप तो बोल रहे हैं सर किसी के क्वेश्चन, क्वेश्चन किसी के भी नहीं आए सर, मतलब, मतलब ये है कि एग्जाम में ऐसे नहीं देता, एग्जाम में स्ट्रेडल्स क्या है ये नहीं बता बोलेगा, एग्जाम में आपको बताएगा कि हमने ना एक कॉल ऑप्शन खरीदा है और हमने एक पुट ऑप्शन भी खरीदा है, तो बताइए प्रॉफिट क्या होगा। कोई स्ट्रेटेजी के नाम से नहीं पूछेगा, तो वो तो आप खुद ही कर लोगे, मैं प्रैक्टिस करवाऊँगा ऑटोमेटिक। ठीक है सर, एग्जाम में कभी क्वेश्चन नहीं आए हैं ऑप्शन स्ट्रेटेजी का स्पेसिफिक पूछकर, ठीक है। दूसरी बात सर, और जो भी क्वेश्चन आए हैं वो स्ट्रेडल और स्ट्रैंगल से डायरेक्ट तो नहीं आया, मतलब इनडायरेक्टली नहीं पूछा, वो बस वो पूछा है एक कॉल और एक पुट खरीद रहे हैं हम सेम स्ट्राइक प्राइस पे, या तो क्वेश्चन में लिखा रहेगा एक कॉल और पुट खरीद रहे हैं हम अलग अलग स्ट्राइक प्राइस पे, ये दोनों ही बातें लिख रहेगी और ये दोनों चीजें मैं आपको समझाऊँगा, अच्छे से समझाऊँगा। पर मैं स्ट्रीप, स्ट्रैप्स, बुल, बियरिश वगैरह नहीं समझाने वाला हूं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके ना तो क्वेश्चंस स्टडी मटेरियल में है नया वाला, ना तो पुराने जमाने में प्रैक्टिस मैनुअल चलता था उसमें भी नहीं है, ना तो किसी एग्जाम में आए हुए हैं, ना तो आरटीपी में है, ना तो किसी एमटीपी में है। आज से 10-15 साल पहले की बात कर लो सर, क्वेश्चन नहीं आते, बिल्कुल नहीं आते, तो मैं क्यों करवाऊं। पर फिर भी कुछ लोगों का शौक होगा पढ़ने का, नहीं सर क्या बात कर, पढ़ना है हमको, तो मैं आपको उसके वीडियो डाल देता हूँ जिसको मैं, मैंने बुल भी पढ़ाया, बियरिश भी पढ़ाया, कंडोर भी पढ़ाया, बटरफ्लाई भी पढ़ाया, सब कुछ पढ़ाया, तो उसके वीडियो आपको लिंक में मिल जाएंगे। किस नाम से आपको मिल ही जाएगा, लेक्चर एडिशनल जो मैंने डाल रखा है ना, क्या नाम से, फॉर्मूला, डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला, उसी के अंदर ये सारी चीजें मिलेगी। अगर आपको देखना है तो देखो, डजेंट मैटर। पर भाई अगर एग्जाम सिर पे है ना, मत करो टाइम बर्बाद। मैं भी जानता हूं, मैं पहले पढ़ाया करता था, वो लेक्चर क्यों रिकॉर्ड हुए, पढ़ाता था पहले लेक्चर्स में मैं देता था, अब नहीं देता, अब जरूरत नहीं है, बस इतना कर लो सफिशिएंट। एग्जाम ओरिएंटेड करो भाई, पास हो जाओ, उसके बाद बुल बियरिश सब पढ़ लेना आराम से। ठीक है जी, ठीक है सर। तो अब मुझे दो चीजों पे डिस्कस करवाना है, एक है स्ट्रेडल्स और एक है स्ट्रैंगल्स। ठीक है जी, लिखा हुआ आपके पास। सबसे पहली बात कर रहा हूं मैं स्ट्रेडल्स की। स्ट्रेडल्स, स्ट्रेडल्स में मैंने जो बताया था वही लिखा हुआ, इन्वेस्टर को एक्सपेक्टेशन है कि वाइड वॉलेटिलिटी होने वाली है in price of underlying asset in future, पर वो श्योर नहीं है अबाउट मूवमेंट। अबाउट मूवमेंट मतलब प्राइस बढ़ेगा कि प्राइस गिरेगा, इसलिए वो क्रिएट करता है कौन सी स्ट्रेडल स्ट्रेटजी। सवाल बस कुछ बच्चे पूछते सर इसका नाम स्ट्रेडल्स क्यों है, ये मैं ये ठीक है स्ट्रेडल्स क्यों नाम है ये भी आप ना उसमें देख लेना। हालांकि ना ये जो नाम पड़ा है ना वो ऐसे डायग्राम जो मैं बनाऊंगा ना बेटे, इस तरह से ऐसे ऐसे मैं डायग्राम बनाऊंगा, एक इस डायग्राम से नाम पड़ा है, जैसे आपको बता रहा हूं इस तरह से एक डायग्राम बनेगा जिसका नाम होगा बटरफ्लाई। हालांकि बटरफ्लाई ऐसे बनेगा, ये बटरफ्लाई नाम होगा, मतलब डायग्राम से नाम है। अगर मैं कहूं और इसका नाम है स्ट्रैंगल्स। स्ट्रैंगल्स का मतलब समझते हो, जो गला दबाते हैं ना, फांसी लगाते हैं, दिस इज स्ट्रैंगल। ये देखो ये लग रहा है स्ट्रैंगल्स, इसके नाम से पड़ा, ठीक, वो हमारे कभी काम नहीं आने वाला है, ठीक है सर। तो स्ट्रेडल्स में जो काम की चीज है वो मैंने आपको लिखवा दी। अब आगे चले, यस, स्ट्रेडल्स में होगा क्या, हम खरीदेंगे एक कॉल और खरीदेंगे पुट, किस पर, सेम स्ट्राइक प्राइस पे, सेम एसेट होगा, सेम मैच्योरिटी पीरियड होगा, और इसको आप लॉन्ग स्ट्रेडल्स बोलेंगे। इट मीन्स सर कहना क्या चाहते हो, अगर ये चारों की बात कर लो, अगर आप चारों ये खरीद रहे हो बाय कर रहे हैं तो इसको क्या कहोगे? लॉन्ग। अगर आप सेल कर रहे हैं तो इसको क्या कहोगे? शॉर्ट। लॉन्ग स्ट्रेडल्स भी होता है भाई, कोई खरीदने वाला है तो कोई बेचने वाला होगा ना। सर शॉर्ट स्ट्रिप्स का मतलब दो पुट और एक कॉल बेचेंगे सेम स्ट्राइक प्राइस। अगर लॉन्ग स्ट्रिप्स बोलूँगा तो दो पुट और एक कॉल खरीदेंगे same strike price. Long straddle में क्या होगा, एक कॉल एक पुट खरीदेंगे same strike price. Short straddle में एक कॉल एक पुट बेचेंगे सेम स्ट्राइक प्राइस, बस और कुछ नहीं है। बेचेंगे मतलब राइट करेंगे, ठीक है। लॉन्ग भी हो सकता है, शॉर्ट भी हो सकता है। तो यहाँ जो बात कर रहा था मैं वो किसके लॉन्ग की बात किया, जो डेफिनेशन लिखा है। शॉर्ट की भी लिख सकते हो। अगर प्राइस बढ़ा, मान लो प्राइस बढ़ा तो क्या करेंगे सर? कॉल ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेंगे, पुट लैप्स हो जाएगा, हो जाने तो। अगर प्राइस गिरा सर पुट एक्सरसाइज करेंगे, कॉल लैप्स हो जाएगा, ठीक है। चलो तो एक एग्जाम्पल कर रहा है, एग्जाम्पल नंबर 14। याद रखना एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है भाई। हम्म, फॉर एग्जाम्पल यस, देखा एन इन्वेस्टर को एक्सपेक्टेशन है कि वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला है in one share of Reliance, but he is unsure where the movement will be, hence he buy one put and one call, strike price है 700। कॉल पुट दोनों खरीद रहे हैं, 700 से ऊपर जाएगा तो कॉल एक्सरसाइज, 700 से नीचे जाएगा तो पुट एक्सरसाइज, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। टोटल कितना पैसा जा रहा है सर? 35 जा रहा है पुट के लिए और कॉल के लिए जा रहा है 45। तो, तो सर टोटल हमारे जेब से पैसा जा रहा है सर 80 रुपए जा रहा है, ठीक है। ये स्ट्रेटजी जो क्रिएट करना है ना उसका कॉस्ट पड़ रहा है 80 रुपए। पॉइंट नंबर 1 बिल्कुल बेकार का क्वेश्चन है, जिंदगी में कभी नहीं आने वाला है। क्या पूछ रहा, नेम द स्ट्रेटजी, तो क्या नाम हो जाएगा? स्ट्रेडल्स। पॉइंट नंबर 2 बोल रहा है ब्रेक इवन पॉइंट और compute cost of strategy. Cost of strategy तो दिख रहा है, यहीं कर देता हूं। आप भी अगर आपके पास बुक होगी तो यहीं कर लो, नहीं तो कॉपी में कर लो।
कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटजी ना 45 प्लस 35 और पीसीटी बीपी। अब ध्यान से समझना, हे भगवान, या तो प्राइस बढ़ा दो या तो प्राइस कम कर दो, या तो 700 से ऊपर कर दो या तो 700 से नीचे कर दो। मैं जानता हूं लैप्स हो रहा है, पर भगवान इतना कर दीजिए कि कम से कम मेरा टोटल कितना जा रहा है, 80, तो 80 की रिकवरी तो हो जाए, सीधी सी बात है। तो इट मीन्स, अ, जो है वो अलग-अलग आएगा। यस, अगर मैं कहता हूं कॉल के लिए बीईपी क्या आएगा, 700 प्लस 80, 780, या कम करना है भगवान तो कितना, 600 माइनस, सॉरी, 700 माइनस 80, 600 क्या है, 700 माइनस 80 इज इक्वल टू 620। ठीक है, कुछ बच्चे बोलते हैं सर 700 प्लस 45 करो, क्यों 45 भाई? मैं ब्रेक इवन कॉल का नहीं निकाल रहा हूं, मैं ब्रेक इवन अपना निकाल रहा हूं कि मुझे कब ब्रेक बीपी आएगा। ठीक है, ठीक है सर। तो पहला और दूसरा पॉइंट, ये अच्छा पॉइंट था बीपी निकालने वाला, इस पे जरा फोकस करना। ठीक है, आपको प्रॉफिट और लॉस निकालना है, प्राइस और मैच्योरिटी 550 हो जाए, 600 हो जाए, 650 हो, 700, तो क्या बनाएंगे डायग्राम, चलो बनाते हैं। कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस, मतलब प्रीमियम माइनस करके। पहला क्या लिखना पड़ेगा, प्राइस, फिर क्या जाएगा एक्शन, मतलब सर एक्सरसाइज और नोट अलग अलग कर लेते ना यार, एक्शन ही लिखता हूँ ज्यादा अच्छा। एक्शन कॉल पुट, फिर क्या आएगा gross pay off, call put, फिर क्या माइनस करेंगे कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटजी, कॉस्ट ऑफ स्ट्रैटेजी, ये माइनस कर देना तो ये जाएगा नेट पे ऑफ, जिसको आप क्या बोल रहे हो, प्रॉफिट लॉस। ठीक है, ठीक है, पहले मार्केट प्राइस देख ले क्या, साढ़े पाँच सौ, छः सौ, छः सौ पचास, सात सौ, सात सौ पचास, आठ सौ, आठ सौ पचास, मतलब पाँच सौ पचास से आठ सौ पचास, पाँच सौ पचास, छः सौ, छः सौ पचास, सात सौ, सात सौ पचास, आठ सौ और आठ सौ पचास। याद रखना, क्या याद रखना है कि सात सौ से ऊपर जाएगा तो कॉल और सात सौ से नीचे जाएगा तो पुट। छह सौ पचास, पहले कॉल कॉल अलग अलग कर लेते, पहले कॉल की बात कर ले। यहाँ क्या हो जाएगा, लैप्स छह सौ पे लैप्स, छह सौ पचास पर लैप्स, सात सौ पे लॉस। और यहाँ क्या जाएगा, एक्सरसाइज आठ सौ पर एक्सरसाइज, आठ सौ पचास पर एक्सरसाइज। लैप्स तो यहाँ जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ यहाँ पचास, सौ, सौ पचास। पुट की बात करो तो पुट सात सौ से कम में exercised, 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 exercise, यहाँ लैप्स सात सौ पे लैप्स हो जाएगा भाई, लैप्स लैप्स लैप्स। एक्सरसाइज तो सात सौ, डेढ़ सौ, सौ, पचास, जीरो, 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 जीरो। और कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटजी कितना लगा था, अस्सी, माइनस हो जाएगा अस्सी, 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 तो एक सौ पचास माइनस अस्सी, सत्तर, बीस माइनस तीस, जीरो, जीरो थोड़ी ना आएगा, पचास, जीरो माइनस अस्सी, माइनस अस्सी, माइनस अस्सी, पचास माइनस अस्सी, माइनस तीस, सौ माइनस अस्सी, बीस, एक सौ पचास माइनस अस्सी, सत्तर। ये अच्छा नहीं लग रहा है, क्यों ना यहाँ लिख ही देते हैं, अस्सी, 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 अस्सी।
That's it. बताओ कोई क्वेश्चन था कि एक बात बताओ, सबसे ज्यादा लॉस का कितना प्रीमियम, उससे ज्यादा लॉस, और उतना लॉस कब होगा सर? जब 700, आप बोल रहे थे 700 से या तो बहुत ज्यादा बढ़ेगा, 700 से या तो बहुत नीचे जाएगा, पर ना तो ऊपर गया ना तो नीचे गया, तो 700 ही रहा, तो भाई जो जाएगा वो प्रीमियम जाएगा। ठीक है, ठीक है सर, वैसे जरूरत तो नहीं है, पर कभी-कभी ऐसा डायग्राम भी पूछ, पूछा तो नहीं है आज तक, पर कम से कम ये डायग्राम देखोगे तो डर नहीं लगना चाहिए। किसी होता क्या, मैं नहीं करवा रहा हूँ, अच्छा मैंने करवाया हूँ ऑलरेडी, तो अगर देखना है तो जो मेरा आपको और ज्यादा नॉलेज चाहिए तो वो फॉर्मूला डेरिवेशन वाले लेक्चर लिंक पे फोल्डर खोलिए, आपको मिल जाएगा। पर म-, अभी मैं कहता हूँ थोड़ा बहुत आइडिया दे दो, इस डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करना। बोलो बेटे, मैक्सिमम लॉस आपका कितना हो सकता है? इधर प्रॉफिट आएगा, बोलो हाँ हाँ। इधर क्या आएगा सर? इधर लॉस आएगा। मैक्सिमम लॉस कितने का हो सकता है सर? 80 से ज्यादा का तो लॉस हो ही नहीं सकता। अच्छा एक्स कितना है आपका सर? 700 रुपए। 700 रुपए में मैक्सिमम लॉस हो सकता है। बीपी कितने पे आ रहा है? बीपी जब भी डायग्राम बनाओगे एक्सरसाइज प्राइस पक्का पक्का लिखोगे, और यहाँ लॉस। अब बीपी कितने बनेगा सर? एक तो बीपी आएगा 780 पे, ठीक, और एक बीपी आ रहा है 620 पे, ओके। अभी क्या करना है, यहाँ से लाइन खींच देना और इसका नाम हो गया स्ट्रेडल। क्या ये एग्जाम में आना है? सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक है, पर ठीक है, कभी डायग्राम देखो ना, किसी बुक में देख लो तो डरना मत कि यार हमने तो ऐसा कुछ डेरिवेटिव में पढ़ा ही नहीं है, आता ही नहीं है तो नहीं पढ़ा, क्यों टेंशन लेते हो। ठीक है सर, चले आगे, मजा आया। अब बात करते हैं किसकी, स्ट्रैंगल्स, ठीक है। स्ट्रैंगल्स मैंने क्या कहा था, मैंने ये कहा था कि आपका वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला है, ऐसा लग रहा है। तो आप क्या कर रहे थे सर, हम कॉल एंड पुट दोनों खरीद रहे थे, पर अगर हम सेम स्ट्राइक प्राइस पे खरीदते हैं तो उसका नाम हुआ करता था स्ट्रैडल्स, पर हम अलग-अलग स्ट्राइक प्राइस पे खरीद रहे हैं तो उसका नाम क्या है, स्ट्रैंगल्स। ठीक है, एक बार रीड करें। इन्वेस्टर को ऐसा लग रहा है कि वाइड वॉलेटिलिटी होने वाला है in price of share, but he is not sure about direction, that is price rise और price fall. Hence he creates strangles strategy. In strangles we buy one call option and one put option. Important है at different strike price.
बस और कुछ नहीं, स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल्स में एक यही अंतर है, different strike price on same asset for same maturity period. If price will rise, अगर प्राइस बढ़ेगा तो कॉल एक्सरसाइज होगा एंड पुट ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। अगर प्राइस गिरेगा तो पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, कॉल लैप्स हो जाएगा। इसमें तो कुछ था नहीं समझाने वाला, ये इंपॉर्टेंट है, ये दोनों लाइन इंपॉर्टेंट है। Cost of strangles strategy is less than cost of straddles, और उसकी वजह क्या है? In strangle call option is bought at higher exercise price and put option is. तो ये दोनों का मतलब समझाओगे क्या? पक्का मतलब समझाऊँगा, पर उसके लिए मुझे एक एग्जाम्पल करवाना पड़ेगा। तो पहले एक सिंपल सा एग्जाम्पल करवाता हूँ, फिर एक थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल एग्जाम्पल करवाता हूँ। जैसे ही वो कॉन्सेप्चुअल एग्जाम्पल करवाऊँगा तो ये दोनों पॉइंट आपके ऑटोमेटिक समझ में आ जाएँगे। हालाँकि कुछ बच्चों को पहले ही समझ में आ चुका है क्योंकि मैंने बताया था कि हम कॉस्ट कम देना चाहेंगे। खैर वो एग्जाम्पल से जिन्होंने नहीं सुना होगा वो आगे समझ जाएँगे। तो स्ट्रैंगल्स का एक सिंपल एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक कॉन्सेप्चुअल एग्जाम्पल ले लेते हैं और उसके बाद ये दोनों चीजें आपको समझ में आ जाएगी। तो एग्जाम्पल नंबर कौन सा ले लेते हैं, 15। देखते क्या लिखा, मिस्टर जी को एक्सपेक्टिंग है कि वाइड फ्लक्चुएशन होने वाला in stock of Reliance, he buys one call option. Call strike price कितना है, 700, प्रीमियम कितना देना पड़ा, 45। इसके अलावा और क्या खरीदा है, पुट, एक्सरसाइज प्राइस कितना है, 650, प्रीमियम कितना देना पड़ा है, 20, टोटल मिलाकर कितना गया, चारों तो 65। ठीक है, कॉल कब एक्सरसाइज होगा, 700 से ऊपर, और पुट कब होगा, 650 से कम है। नेम द स्ट्रेटेजी, देखिए ना आपको कॉल और पुट बाय कर रहा है, आप चाहो तो इसको लॉन्ग स्ट्रैंगल्स करके, अगर मैं पिछली वाली जो स्ट्रेटेजी था ना, कहाँ गया भाई, उसमें बोला था नेम द स्ट्रेटेजी, इसको मैं लॉन्ग स्ट्रेडल्स बोल सकता हूँ, खरीद रहे तो लॉन्ग। अच्छा सर, ऐसे इसको मैं क्या बोल सकता हूँ नाम, खरीद रहे हो ना आप कॉल और पुट दोनों, तो इसको मैं कह सकता हूँ लॉन्ग स्ट्रैंगल्स, या लॉन्ग समझ में नहीं आ रहा है तो स्ट्रैंगल्स लिख दो तो भी बहुत, लॉन्ग स्ट्रैंगल्स। ठीक है, cost of strategy 45 plus 20 65, break even point.
कॉल के लिए भगवान प्राइस बढ़ाओ और इतना बढ़ा दो कि मेरा पैंसठ रुपए के रिकवरी हो जाए, तो 765। या भगवान प्राइस गिराना है तो इतना गिराइए कि मेरी पैसे 650 होगा, याद रखना, यहाँ मुझसे गलती हो रही थी। 650 माइनस सिक्सटी फाइव, फाइव एटी फाइव, ठीक। फिर से बोल रहा हूँ, कुछ लोगों का ये कहना पड़ सकता है कि यहाँ से 20 माइनस करो, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पुट ऑप्शन बी पे भी कितना आएगा, मैं बी पे भी कितना होगा, मिस्टर जी का ब्रेक इवन पॉइंट कब होगा, जब प्राइस गिरे, क्योंकि यार कॉल का भी पैसा जाए तो रहा है, तो भाई टोटल मिला के पैंसठ रुपए से कम हो तब मेरा जितना पैसा गया ना कॉस्ट वो पूरा की पूरा रिकवर होना चाहिए। प्रॉफिट और लॉस निकालना, 500 से स्टार्ट हो रहा, 500 बीच में 680 डाल दिया है, 500 से 850, चलो करते हैं। कैलकुलेशन ऑफ प्रॉफिट और लॉस। सर पहला कॉलम आ जाएगा प्राइस का, फिर आ जाएगा सर एक्शन, फिर आ जाएगा हमारा ग्रॉस पे ऑफ, कॉस्ट और नेट प्रॉफिट, एक्शन और यहाँ, ठीक है, price, action, call, put, gross pay off, call, put, इसमें से माइनस होगा कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटजी, प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और लॉस।
प्राइस क्या क्या हो सकता है? पाँच सौ, पाँच सौ पचास, छः सौ, छः सौ पचास, सात सौ, सात सौ पचास, आठ सौ, आठ सौ, पाँच सौ, पाँच सौ पचास, छः सौ, छः सौ पचास, छः सौ अस्सी, सात सौ, सात सौ पचास, आठ सौ और आठ सौ पचास। अच्छा, स्ट्राइक प्राइस क्या क्या है? सात सौ और छः सौ पचास। ऐसा लिख लेता हूँ, मुझे सामने दिखता है बस। सात सौ से ऊपर में एक्सरसाइज, छः सौ पचास से कम में एक्सरसाइज। तो सबसे पहले बात किसकी करें, कॉल की बात करें। सात सौ से ऊपर से लैप्स्ड, सात सौ तक जाने दो एक्सरसाइज। ऐसे पुट का भी कर लें, छः सौ पचास से कम में एक्सरसाइज, पाँच सौ पचास है, छः सौ छः सौ पचास पर लैप्स्ड, करीब पूरा लैप्स्ड है। ठीक, पे ऑफ कॉल का पहले पे ऑफ निकाल लेते। कॉल का दो सौ नहीं, कॉल तो लैप्स हो गया, zero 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 zero, यहाँ पचास, सौ, एक सौ पचास, ठीक है ना। पुट की बात करें, छः सौ पचास से कम में एक्सरसाइज, मतलब यहाँ एक्सरसाइज, यहाँ कितना एक सौ पचास, सौ पचास, zero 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 zero. और कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटजी कितना था टोटल मिलाकर? पैंसठ रुपए, minus sixty five, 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 minus sixty five और माइनस सिक्सटी फाइव। तो एक सौ पचास माइनस पैंसठ, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, पंद्रह रुपये का लॉस।
पैंसठ का लॉस, पैंसठ का लॉस, पैंसठ का लॉस, फिर पंद्रह रुपए का लॉस, सौ माइनस पैंसठ पैंतीस और एटी। वैसे तो प्रॉफिट लॉस खत्म हो गया है। बताओ मैक्सिमम लॉस, प्रीमियम उससे ज्यादा लॉस हो नहीं सकता, पर खास बात सुनोगे बेटे, सुनोगे ध्यान से सुनोगे, यहाँ जो प्रीमियम का लॉस है वो ज्यादा समय तक रहा, पैंसठ फिर पैंसठ फिर पैंसठ, पर यहाँ सिर्फ एक पॉइंट ऑफ टाइम पर दिख रहा है आपको, कहाँ गया हमारा, यहाँ दिख रहा अस्सी, सिर्फ लॉस एक बार है, फिर लॉस जो प्रीमियम उसकी रिकवरी स्टार्ट हो रही ऊपर नीचे जाने से, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ पैंसठ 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 लॉस ज्यादा समय तक के लिए था, ठीक है, रिकवरी होने में थोड़ा सा टाइम है। खैर उतना रिसर्च हमें करना नहीं। सर एक बार इसका डायग्राम भी बना लो कि यस, तो डायग्राम भी देख लेते। मैक्सिमम लॉस कितने का हो सकता है सर? 65, पर स्ट्राइक प्राइस दो है तो यहाँ दो डॉट लगा दिया, कितना कितना है 650 और एक 700, फिर उसके बाद यहाँ एक डॉट लगा दिया और यहाँ एक डॉट लगा दिया। बीपी कितने कितने में सर? बीपी है सात सौ पैंसठ और पाँच सौ पचासी, तो फिर यहाँ एक सात सौ पैंसठ लिखा और यहाँ पाँच सौ पचासी। मतलब सर इस लाइन पर चार चीजें लिखनी होती है, एक्सरसाइज प्राइस, क्योंकि यहाँ दो एक्सरसाइज प्राइस है, एक्सरसाइज प्राइस और बीपी, और क्या करना, इन लाइनों को मिलाना है, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से ये कर दिया और यहाँ से ये कर दिया। That's it. इसका नाम क्या है? स्ट्रैंगल्स, दिख रहा है स्ट्रैंगल्स जो फांसी लगाते हो। अच्छा और सुनो, लॉस क्या ज्यादा समय तक के लिए है? यस, लॉस का जो पीरियड है वो ज्यादा है, ठीक है, ठीक है सर। यहाँ तक हमको बात समझ में आई कि स्ट्रेडल्स क्या होता है, स्ट्रैंगल्स क्या होता है, और बिल्कुल सिंपल से एग्जांपल्स मैंने करवाया। लेकिन अब एक थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल एग्जांपल करवाने जा रहा हूं, और ये रहा एग्जाम्पल नंबर 16। मैंने कहा ना कि मैं पूरा जो फोकस है वो स्ट्रेडल और स्ट्रैंगल्स पे ही करूंगा, बस, उसके अलावा मुझे और कोई स्ट्रेटजी पढ़ाना भी नहीं है। ठीक है सर, देखते हैं। लिखा है following are the options available for Reliance for 3 month. अब सुनो, एक्सरसाइज प्राइस है, कॉल ऑप्शन है, पुट ऑप्शन है। स्ट्रेडल्स और स्ट्रैंगल्स स्ट्रेटजी क्रिएट करना, स्ट्रेडल्स और स्ट्रैंगल। तो बात करते हैं स्ट्रेडल्स। सर अगले पेज में लिखो ना, ज्यादा अच्छा है। स्ट्रेडल्स अलग, स्ट्रैंगल्स अलग।
और मैं बात कर रहा हूं लॉन्ग स्ट्रेडल्स की। तो लॉन्ग स्ट्रेडल्स में करना क्या सर, कॉल और put at same strike price. मैंने क्या किया यहाँ, buy call and put at exercise price कितना, ये वाला ले लिया ग्यारह सौ, ग्यारह सौ and paid premium. Total premium कितना देना पड़ा सर? टोटल प्रीमियम पचपन और चालीस, पचपन और चालीस कितना होता है, fifty five plus forty, ninety five sir, ninety five, ठीक, दोनों का मिलाकर, ठीक है। अब बात करते बीपी। सर कहाँ बीपी मांगा बेटे, मुझे इसमें कुछ समझाना ना बस, इसलिए। क्या कॉल के लिए बीपी आ जाएगा? यस। कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस कितना है सर? ग्यारह सौ, ग्यारह सौ प्लस नाइन्टी फाइव, वन वन नाइन। और पुट का सर ग्यारह सौ माइनस नाइन्टी फाइव कितना होता है? One zero zero five, one double zero five, ठीक है। मैं एक एग्जाम्पल क्यों करवा रहा हूँ, क्या एग्जाम्पल एग्जाम में आएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता, चाहे दुनिया इधर से इधर क्यों ना हो जाए, ये एग्जाम्पल तो कभी एग्जाम में नहीं आने वाला है जो मैं करवा रहा हूँ, पर कुछ कॉन्सेप्ट की बातें करने वाला हूं ना बस, और कुछ नहीं। इंपॉर्टेंट है मुझे पे ऑफ बनाना, इसके लिए मैं सारा सारा काम कर रहा हूं, ठीक है भाई, ठीक है सर। मैक्सिमम लॉस कितने का हो सकता है सर? प्रीमियम 95, और यहाँ क्या लिखना होता है, यहाँ लिखना होता है सर एक्सरसाइज प्राइस कितना है 1100, और साथ में बीपी एक्सरसाइज प्राइस एक ही है पर बीपी दो होगा पक्का, ग्यारह सौ पंचानवे।
और एक हजार पांच, और जहां भी एक्सरसाइज है वहां डॉट लगाना है। और अब क्या करना है, एक ये पे ऑफ बना और एक ये, ठीक ठीक। ग्यारह सौ पंचानवे मतलब जो रिकवरी होगी वो 95 की रिकवरी होगी, ग्यारह सौ पंचानवे, उसके ऊपर क्या हो जाएगा प्रॉफिट। इसको क्या बोल रहा हूं मैं, स्ट्रैडल्स। जब मैं जैसे ही स्ट्रैंगल्स पढ़ाऊं बताऊंगा ना आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। स्ट्रैंगल्स जरा सुनना ध्यान से, क्या है स्ट्रैंगल्स। पॉइंट नंबर टू, स्ट्रैंगल्स। स्ट्रैंगल्स में call and put same strike price के अलग अलग स्ट्राइक प्राइस, अलग अलग। तो सर अलग अलग कौन सा, सर कॉल कितना पे पुट कितने पे। अब सुनना ध्यान से, स्ट्रैंगल्स में हमारी ये कोशिश रहती है कि हमें प्रीमियम कम से कम लगना चाहिए, कम से कम कॉस्ट कम पड़ना चाहिए। अगर देखो तो सबसे कम कॉल का प्रीमियम कहाँ, सबसे कम कहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ थर्टी फाइव, और पुट का प्रीमियम ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब इसी सिचुएशन में हम दोनों को खरीदे कि हमारा प्रीमियम कम से कम हो। जब आप कॉल खरीदते हो, मतलब हम खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं कि हम आपसे शेयर खरीद लेंगे स्टॉक एक्सचेंज, तो स्टॉक एक्सचेंज एक हजार में देगा तो प्रीमियम ज्यादा लेगा, पर वो कहेगा कि आप महंगा खरीदोगे कि हमसे, हमने कहा हाँ हम महंगे भी खरीदने को तैयार है, तो बोले ठीक है फिर कम भी प्रीमियम दोगे तो चल जाएगा। इट मीन्स कॉल ऑप्शन कभी भी खरीदा जाएगा हायर एक्सरसाइज प्राइस पे, हायर हायर में खरीदोगे प्रीमियम कम लगेगा। पुट ऑप्शन मतलब क्या होता है, राइट टू सेल, बेचने का कॉन्ट्रैक्ट। अगर महंगे में बेचोगे तो प्रीमियम भी ज्यादा लगेगा, सस्ते में बेचो तो पुट ऑप्शन कभी भी खरीदा जाएगा लोअर स्ट्राइक प्राइस पे। याद रखना, बाई चांस थ्योरी आता है, बाकी नहीं आएगा, आता है स्ट्रैंगल्स के विषय में, तो वहां बताना पड़ेगा कि कॉल और पुट खरीदा जाएगा अलग अलग एक्सरसाइज प्राइस पे। कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस हमेशा ज्यादा रहेगा, किससे ज्यादा रहेगा, पुट ऑप्शन के एक्सरसाइज प्राइस से, ताकि कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटजी कम पड़े स्ट्रेडल की अपेक्षा। यही मैंने लिखवाया था, इसी के लिए मैंने एग्जांपल करवाया हूं बस, और कुछ मैंने लिखवाया हूं। Cost of strangle is less than cost of straddle, और उसकी वजह कॉल ऑप्शन खरीदा जाएगा हायर एक्सरसाइज प्राइस पे और पुट ऑप्शन किस पे खरीदा जाएगा, लोअर एक्सरसाइज प्राइस पे। ठीक है सर, बात समझ में आ गई हमको।
फाइनली क्या हुआ, बाय स्ट्रैंगल्स कैसे क्रिएट करोगे, in strangles buy call option at strike price 1200 and PAT premium 35। Buy call at exercise price 1200 and PAT premium rupees 35। And buy put option and exercise price 1000 and PAT premium rupees 25। Cost क्या पड़ा? 35 और 25, 25 25 50, 60 रुपये होता है वैसे तो, पर फिर भी उठा लो भाई, वैसे पता नहीं क्यों गलती हो रही है आजकल। 60। दूसरा क्या माँगता है, दूसरा ब्रेक इवन पॉइंट की हमें जरूरत पड़ती है कॉल के लिए। 1200 प्लस 60, 1260 और पुट के लिए 1000 माइनस 60, 940। ठीक है, इसी जगह में निपटाना है हमको। मैक्सिमम लॉस तो प्रीमियम से ज्यादा होगा नहीं, 60 रुपए से ज्यादा, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। 60। एक्सरसाइज प्राइस आपके पास कितनी है, दो, कितना कितना है सर, एक है 1000 और एक है 1200। ब्रेक इवन कितने पे आएगा सर, एक है 1260 और 940। अब मुझे डॉट लगाना, देखो मैं डॉट कहाँ लगा रहा हूँ, कभी भी एक्सरसाइज प्राइस के नीचे, और मुझे काटना इसको है, ठीक है।
इसको नाम दे रहा हूं स्ट्रैंगल्स। स्ट्रेडल्स में क्या कॉस्ट ज्यादा लगता है? यस, कितना गया था? 95, और यहां कॉस्ट कितना पड़ रहा है? 60। इसमें ब्रेक इवन जल्दी रिकवर होगा सर, इसी में रिकवर होगा जल्दी, मतलब 1200 से थोड़ा सा ऊपर गया, 60 गया तो ब्रेक इवन आपका प्रीमियम की रिकवरी हो जाएगी, कम लग रहा सर तो रिकवरी हो जाएगी। लेकिन ज्यादा समय तक किसमें लॉस है? इसमें, इसमें तो मैक्सिमम लॉस यहाँ, उसके बाद रिकवरी चालू हो जाएगी फास्ट। लेकिन यहाँ जो दिख रहा है ना, यहाँ रिकवरी इतने जल्दी स्टार्ट नहीं होना है, ये यहाँ ज्यादा समय तक के लिए यहाँ लॉस दिखाई दे रहा है। खैर मुझे रिसर्च नहीं करवाना है, जिसको अब डिटेल में पढ़ना है वो उस वीडियो में जाके देख ले, आपको दिया गया है, आपके पास अगर टाइम है तो। तो बस मैंने कहा था मैं स्ट्रेडल्स और स्ट्रैंगल्स करवाऊंगा, स्ट्रिप, स्ट्रैप, बुल, बेयरिश, बटरफ्लाई, ये सब वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूं। लास्ट में एक वीडियो फोल्डर बना होगा, अ, डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला, जिसमें सब कुछ डला हुआ है। ठीक है जी, ठीक है सर। अब क्या करना सर, अब बनाना है क्वेश्चंस। और सुनो, क्या एग्जाम में क्वेश्चन आए? इतने सारे क्वेश्चंस आए एग्जाम में, बड़े सारे क्वेश्चंस। सर आप तो बोल रहे थे कि नहीं आते, पर मैंने एक बात बोला था, अगर आपने स्ट्रेटेजी नहीं पढ़ा है तो कोई मतलब ही नहीं है। जब मैं अब क्वेश्चन बनाने जा रहा हूं और जब क्वेश्चन बनाऊंगा तो आपको एहसास होगा कि सर ये जो एक घंटा आपने बर्बाद किया, एक घंटा कोई सेंस ही नहीं था सर, उसके बिना भी तो हमारे हमसे क्वेश्चंस बन रहे थे। तो बिल्कुल सही है वो स-, पर क्या है, कुछ बच्चों को लगता नहीं सर ऑप्शन स्ट्रेटेजी हमको पढ़ना था सर, तो चलो पढ़ा दिया। ठीक है, क्वेश्चन बना रहा है, या तो स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन है या तो एग्जाम्स के क्वेश्चन। तो चलो स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 23 से। पढ़ें, ठीक है सर। लिखा है mister P establish the following spread. हालांकि स्प्रेड में बाय और सेल एक साथ होता है, उसको स्प्रेड बोला जाता है। यही इन्होंने स्प्रेड बोला, आप इसको स्ट्रेटजी समझ लो। ठीक, तो मिस्टर पी ने कुछ स्ट्रेटजी बनाया, क्या बनाया, क्या नाम से बनाया, उससे हमें कोई लेना देना नहीं। बोले इसने परचेस किया है 1 3 मंथ कॉल ऑप्शन।
प्रीमियम कितना है? 6.50 और एक्सरसाइज प्राइस कितना है? 110। कौन सा ऑप्शन है? Call option. एक्सरसाइज प्राइस कितना है? 110 ऊपर, और प्रीमियम कितना दिया? छह रुपए पचास पैसे। इसके अलावा भाई साहब इन्होंने पुट ऑप्शन भी खरीदा है, दोनों 3 महीने वाले। प्रीमियम कितना गया? 10, एक्सरसाइज प्राइस कितना है? 90। एक्सरसाइज प्राइस है 90 से कम होगा और प्रीमियम कितना गया है? 10। ठीक है सर, ये तो स्ट्रैंगल से, मैंने कहा ना नाम मत लेना स्ट्रेटेजी का, स्ट्रैंगल से कि स्ट्रेडल से वो पूछेगा थोड़ी। अच्छा तो सर उसने कॉल और पुट दोनों खरीदा। हाँ जी, कॉल और पुट दोनों खरीदा। बोल रहा है, बोले coastal corporation stock is currently, बोले अभी कितने का बिक रहा है शेयर? 100 रुपए का। डिटरमाइन करना प्रॉफिट और loss if the price of coastal corporation stock 100 ही रहता है 3 महीने बाद। अगर प्राइस 100 रुपए ही रहता है तो बताना है कि ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे, कौन सा करेंगे, कितने का प्रॉफिट या लॉस हो रहा है। या शेयर का प्राइस कितना रहता है, अगर बोले 70 रहता है तो, या शेयर का प्राइस कितना हो जाता है, बोले बढ़ के 138 हो जाता है तो, और एक बार में कितना शेयर्स? 1000, तो जो भी आएगा 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे। आरटीपी का है और आरटीपी कब का? मई 2022 के आरटीपी में ये क्वेश्चन बना है। बहुत सारे लोगों का आंसर भी आ गया होगा, कैसे आया होगा सुनना ध्यान से। सर 110 से ऊपर कॉल, 90 से नीचे पुट। सर 100 हुआ तो ना तो कॉल ना तो पुट, तो सर छह और दस सोलह रुपए पचास पैसे का लॉस। और सर 1000 शेयर्स है तो सर 1000 इंटू सोलह रुपए पचास पैसे, तो सर सोलह हजार पाँच सौ रुपए का लॉस। ठीक, फिर सर और ये भी सर अगर 70 हुआ तो कॉल लैप्स हो जाएगा, पुट एक्सरसाइज 90 माइनस 70, सर 20 का प्रॉफिट ग्रॉस पे ऑफ पर सोलह रुपए पचास पैसे तो प्रीमियम है माइनस माइनस सोलह रुपए पचास पैसे कॉस्ट गया, तो सर तीन रुपए पचास पैसे का प्रॉफिट इंटू हजार, तो रुपीस थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट। सर 138 हुआ तो कौन सा कॉल एक्सरसाइज? 138 माइनस 110, तो सर 28 माइनस सोलह रुपये पचास पैसे।
तो ग्यारह रुपये पचास पैसे इंटू एक हजार, तो सर ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये का प्रॉफिट। ठीक है सर, कितने नंबर का क्वेश्चन है? दस नंबर का। तो ये फाइनल में दस नंबर का क्वेश्चन है साहब। क्या सभी बच्चों को दस मिलता होगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। क्यों नहीं मिलते नंबर? बच्चे बोलते सर हमने करके आए हैं पर पता नहीं नंबर, नंबर इसलिए क्योंकि पैराग्राफ में लिखना है। आपको क्या लगता है तीन लाइन लिख देने से दस नंबर दे देगा कि आईसीएआई? प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है साहब, प्रेजेंटेशन। और प्रेजेंटेशन में क्योंकि यहाँ प्राइस बहुत ही कम है तो आपको प्रेजेंटेशन में पैराग्राफ लिखना पड़ेगा, तभी होगा। अच्छा सर ये बात है, हाँ जी सर ठीक है सर। कैसे लिखना है? एक क्वेश्चन में मैं लिख पाता हूँ, आगे तो आप कर लोगे। ठीक है, ठीक है, तो स्टार्ट कर रहे हैं। मेरे साथ साथ लिख लो भाई, लिख लो प्लीज प्लीज, हाथ जोड़ के विनती है। सीए फाइनल वालों के साथ, बच्चों के साथ दिक्कत क्या है मालूम है? वो अपने आप को ऐसा समझते हैं कि हमने कैलकुलेटर चला लिया, आंसर ला दिया, आंसर लिख दिया, खत्म हो गया हमारा काम। और फिर जब वहाँ जाते हैं ना एग्जाम में तो क्या, क्या लिखे भाई, आंसर तो आला दिया, लिखे क्या ही, तो लिखना नहीं आता और फिर नंबर कम मिलते हैं। तो चले स्टार्ट करें लिखना। ठीक है सर, चाहो तो और कहानी लिख देना कि यार स्ट्रैगनल्स है, पर नहीं भी लिखोगे तो चल जाएगा। पहले कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटेजी सबसे पहले, ये लिख कर रख दिया, कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटेजी जरूरत पड़ती है। तीन अलग अलग कंडीशन। पहली condition, price on maturity eight rupees hundred, point number one.
Price on maturity rupees hundred. कौन सा ऑप्शन एक्सरसाइज करोगे, कॉल की पुट, दोनों लैप्स लिखना पड़ेगा। In this situation both call and put option will be lapsed. Loss to Mister P is premium amount, that is rupees 16,000. Point number 2, price on maturity rupees 70. In this situation price गिरा, call lapse, call option will lapse and put option will be exercised. Gross payoff कितना? 70। एक्सरसाइज प्राइस कितना है? तो 90।
Rupees twenty, number of shares एक हजार, तो gross pay off total twenty thousand minus cost ऊपर निकाला है सोलह हजार पाँच सौ, यहाँ क्या आ गया प्रॉफिट है कितना तीन हजार पाँच सौ सर। ठीक सर, ये तो ऐसे भी निकल गया था ना। हाँ भाई हाँ, मुझे भी मालूम है तीन हजार पाँच सौ आपने निकाल लिया था, नंबर थोड़े मिलेंगे। अगला अगर एक सौ अड़तीस हो जाए तो price on maturity is rupees one three eight, ठीक है, तो क्या लिखेंगे in this situation, in this situation put option will lapse and call option will exercise. Gross pay of 130 minus कितना एक सौ दस, यस ट्वेंटी एट।
Number of shares thousand, gross pay off twenty eight hundred minus cost of strategy सोलह हजार पाँच सौ, सोलह हजार पाँच सौ, ये अट्ठाईस हजार होगा। तो ग्यारह हजार पाँच सौ का क्या हो गया सर प्रॉफिट? पहले कैसे गड़बड़ हो रहा था, ग्यारह हजार पाँच सौ नहीं आ रहा था, देखो क्या, हाँ, ग्यारह हजार पाँच सौ आ रहा, ठीक। तो बस अंतर इतना ही है सर जी कि आपको ऐसे बनाना पड़ेगा लिखकर, बाकी और कुछ नहीं, ठीक है। और खास बात सुनो, ये क्वेश्चन नंबर जो 23 मैंने करवाया है, इतना रिपीट है सर, इतना रिपीट है, पता नहीं मैं हर बार बोलता हूं कि यार ऐसा क्वेश्चन पूछेगा नहीं, पर वो यही पूछता है, तो करके चले जाना, विनती है प्लीज करके चले जाना, एक क्वेश्चन करके जा-, चले जाना, मैं तो होमवर्क दूंगा बहुत सारा। स्टार्ट करें होमवर्क। क्या ये भी सेम क्वेश्चन है वैसा ही? यस, एमटीपी में डला हुआ है। कौन सी एमटीपी में? अप्रैल 2022 में भी डला है, स्टडी मटेरियल में भी डला है, प्रैक्टिस मैनुअल में भी डला हुआ है। और ये क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं ऊपर, और प्लीज कर लेना, ये मत बोलना कि सर ने पीएम या एसएम का क्वेश्चन छुड़वा दिया और यही मान लो एग्जाम में आया आ गया तो कहोगे कि सर ये तो आपने करवाया नहीं था। भैया सर मैंने ये वाला तो करवाया ना यार, तो ठीक है प्लीज कर लीजिएगा, होमवर्क है ये होमवर्क। क्वेश्चन नंबर 25, वाओ सर ये भी एग्जाम में आया था, सुनो मई 2019। इस क्वेश्चन में अगर आपको ना नहीं बन रहा है ना तो आपको शर्म आनी चाहिए, सीधी सी बात। तो होमवर्क क्या? यस प्लीज कर लेना। मैंने कहा ना बार बार आईसीएआई ये वाला क्वेश्चन पूछता। सर ये वाला क्वेश्चन क्या है? एक्सरसाइज प्राइस है 560, साथ में उसने 3 मंथ पुट भी खरीदा है 460, मार्केट प्राइस ऑफ शेयर पच्चीस फाइव हंड्रेड, ये भी हो जाएगा आराम से, ये भी होमवर्क, और ये भी एग्जाम में आया है मई 2018 में। सर ये भी होमवर्क दे दो, बिल्कुल सही होमवर्क। और ये है एसएम न्यू सिलेबस में और पीएम में भी, एसएम का न्यू सिलेबस में भी और पीएम में भी है, तो छोड़ने की गुंजाइश ही नहीं है, ठीक है।
असल बात सारे क्वेश्चन से एक जैसे हैं, इसको करवाने का सेंस नहीं है दोबारा। सर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मुझे करवाना चाहिए, जहाँ मुझे लगेगा कि करवाना चाहिए मैं वहाँ पक्का करूँगा। तो क्वेश्चन नंबर 28 पर आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, पेज नंबर आप देख लेना, ये कहाँ है, ये एस एम न्यू सिलेबस में भी डला हुआ है और प्रैक्टिस मैनुअल में भी। ठीक है जी, पढ़े क्वेश्चन को। Yes, the market received rumours about ABC corporation जो है वो टाई अप होने वाला है किससे, मल्टीनेशनल कंपनी से। ठीक है, this has induced the market price to move up. If the rumour is false, the ABC corporation will probably fall dramatically. भाई साहब अफवाह है, अफवाह अगर सच हो जाएगी तो प्राइस बढ़ेगा, पर अफवाह अगर गलत निकलेगी तो प्राइस गिरेगा, और सुनो ढंग से गिरेगा। ठीक है, मतलब सर ऑप्शन स्ट्रेटजी, तो इन्होंने डिसाइड किया कि हम कॉल भी खरीद लेते हैं और पुट भी खरीद लेते हैं। ही परचेस वन थ्री मंथ कॉल, और कॉल का स्ट्राइक प्राइस है 42, स्ट्राइक प्राइस है 42 से ऊपर जाएगा तो हम ऑप्शन एक्सरसाइज कर लेंगे। प्रीमियम कितना है इसका, 2 रुपए, और 1 रुपए प्रीमियम पेड किया है पुट के लिए, उसका एक्सरसाइज प्राइस कितना है 40। सर ये स्ट्रैंगल्स हुआ और इसका प्रीमियम है 1, तो टोटल मिलाकर हमारे पास कितना आ गया 3। 42 से ऊपर गया तो कॉल एक्सरसाइज, 40 से नीचे आया तो पुट एक्सरसाइज, गया कितना 3। Determine the investors position if the tie up offer beats the price ABC incorporation कितना हो जाता है 43 हो जाता है। 43 हो जाता कौन सा exercise sir, call exercise. Sir 1 रुपए का फायदा पर 3 रुपए का लॉस, अल्टीमेटली 2 रुपए का लॉस। बात समझ में आ रही है ना यार। 43 हुआ तो कॉल एक्सरसाइज होगा, 1 रुपए का ग्रॉस पे ऑफ पर प्रीमियम कितना है टोटल 3, तो 2 रुपए का लॉस है अभी। Determine the investors ending position if the tie up program fails, और स्टॉक जो है वो 36 पे हो जाता है। अगर 36 हो जाता है तो पुट एक्सरसाइज 4 माइनस 3 तो 1 रुपए का प्रॉफिट, और बात खत्म हो गई। और तीसरा पॉइंट तो है ही नहीं है भाई, बताओ फिर तो ये दूसरा ही क्वेश्चन है। सर ये क्वेश्चन तो हमसे बन जाएगा। नहीं बेटे नहीं, मैं होमवर्क दे दूँगा बहुत सारा, तो आप कहोगे सर कुछ भी होमवर्क दिए जा रहे हो दिए जा रहे हो, भाई खुद तो करवाओ ना, हम पैसे किस चीज का दे रहे हैं। चलो ये क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ, पर यहाँ इसमें ये नहीं लिखा कि कितने नंबर ऑफ शेयर्स पे कॉल ऑप्शन खरीदा है। वैसे आप चाहो तो बिना एज्यूम करे भी 2 रुपए और 1 रुपए लिख सकते हो, क्योंकि वही तो करते आए हैं। पर इस क्वेश्चन के लिए स्पेसिफिकली इंस्टीट्यूट ने एज्यूम किया है 100 शेयर्स, तो हम भी 100 शेयर्स मान के क्वेश्चन बनाते हैं।
Assumed by call and put for 100 shares. Cost of strategy. Cost of strategy. दो प्लस एक, टू प्लस एक, रुपीज थ्री इंटू हंड्रेड शेयर्स इज थ्री हंड्रेड। ठीक है, ठीक है सर। अब पॉइंट नंबर वन, अगर प्राइस हो जाता है तो कितना, if price rupees forty three, in this situation call option will exercise and put will lapse. In this situation put option will lapse and call option will exercise. Gross payout 43 minus 42, rupees 1. Number of shares 100 shares, rupees 100.
Gross pay off minus cost of strategy rupees 300, rupees 200 loss. ठीक है सर। दूसरा क्या है, प्राइस ऑन मैच्योरिटी कितना हो जाए सर? प्राइस ऑन मैच्योरिटी 36 हो जाए। If price on maturity is rupees 36, put option कितने पे है भाई? 40। In this situation call option will lapse and put option will exercise. Gross payoff. Rupees 4 into number of shares, 100 shares, gross payoff rupees 400 minus cost of strategy 300 Profit rupees hundred. Sir ये क्वेश्चन वैसे हम ही कर लेते, पर ना बहुत सारा मैं होमवर्क देता तो आपके मन में आ जाता कि यार सर होमवर्क ही होमवर्क दे रहा है। ठीक है सर, ब्रेक ले लेते हैं और उसके बाद फिर हम लोग आज ऑप्शन खत्म करना है। ऑप्शन आज किसी भी हालत में खत्म करेंगे, बचे हुए क्वेश्चन करके एक, अ, जो है चलो थ्योरी है थोड़ा बहुत वो भी खत्म करेंगे। ब्रेक है अभी आप।